आजकल सभी की जरूरत धन बन गया है। आजकल के विलासिता पूर्ण जीवन का आधार ही धन है। धन प्राप्त करने के लिए व्यक्ति रोज काम करता है, परंतु कुछ व्यक्ति बहुत अमीर है तथा बहुत व्यक्ति बहुत गरीब है। धन को पाने में किस्मत का अहम किरदार है। किस्मत से ही कोई गरीब व्यक्ति अचानक से इतना अमीर हो जाता है कि रातों रात प्रसिद्ध भी हो जाता है। ऐसा उसकी किस्मत में लिखा था, इसलिए वह अमीर हो गया। किस्मत को चमकाने और धन को आकर्षित करने के अचूक उपाय इस प्रकार है। पहला उपाय, एक पाँच रुपए का सिक्का, दो छोटी इलायची ले। अब दोनों को दाएं हाथ में ले। अब किसी भी लक्ष्मी माँ की मूर्ति के सामने या कुबेर की मूर्ति के सामने जाकर प्रार्थना करे कि मेरी धन संबंधी समस्या को दूर करे तथा धन प्राप्ति में मेरी सहायता करे। प्रार्थना के बाद इसे रात को सोने से पहले अपने तकिए के नीचे रख दे और सो जाए और सुबह उठकर अपने घर के मंदिर में इसे रख दे और विश्वास करे थोड़े ही दिनों में आपके पास धन आना शुरू हो जाएगा। दूसरा उपाय, शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को यह उपाय शुरू करे। शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को ब्रह्म मुहूर्त में सबसे पहले उस जगह को गंगा जल का छींटा लगाकर पवित्र करे जहां यह पूजा करनी है। पूर्व दिशा में एक लकड़ी का बाजोट रखे, उसके ऊपर लाल वस्त्र बिछाए और उसे पीले फूलों से सजा ले। फिर उस पर श्री यंत्र स्थापित करे। धूप अगरबत्ती देकर माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए लाल या पीले सूती आसन पर बैठकर कमल गट्टे की माला से लक्ष्मी मंत्र का ग्यारह माला जाप करे। मंत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। ग्यारह माला जाप के बाद सफेद रंग के कपड़े में श्री यंत्र को लपेटकर अपनी तिजोरी या पैसा रखने की जगह रखे और ग्यारह दिन इसे वहां रखे रहने दे। बारहवें दिन श्री यंत्र को बहते पानी में प्रवाहित कर दे। इससे आपको अचानक धन भी प्राप्त होगा। तीसरा उपाय, पांच काली मिर्च के दाने लेकर किसी खुले स्थान पर चले जाए। अब अपने बाएं हाथ में काली मिर्च लेकर भगवान से प्रार्थना करें कि धन संबंधी समस्याओं को दूर करो और फूंक मारकर दाएं हाथ से चारों दिशाओं में सबसे पहले पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में और अंत में काली मिर्च को ऊपर आकाश की तरफ फेंक दे।
और पीछे देखे बिना घर आ जाए। कुछ दिनों में ही धन का मार्ग खुलने लगेगा और अचानक धन भी प्राप्त होगा। चौथा उपाय, लक्ष्मी माता की मूर्ति पर केसर का तिलक रोज पूजा करते समय लगाए। इससे आप वर्षों पुरानी गरीबी भी दूर कर सकते हैं। पांचवा उपाय, यदि आपको अचानक धन प्राप्त करना है तो आप मनोकामना करते हुए बरगद के पेड़ के पास जाइए तथा उसकी जो जटा होती है उसमें मनोकामना के साथ गांठ लगा दे, आपको अचानक धन प्राप्त होगा। छठा उपाय, काली हल्दी जो प्राय बाजार में पंसारी पर आसानी से मिल जाती है, काली हल्दी को सिंदूर लगाकर व धूप देकर कुछ सिक्कों के साथ लाल कपड़े में लपेटकर अलमारी में रख दे। सातवां उपाय, ग्यारह कोड़िया लेकर उसे शुद्ध केसर में रंगकर पीले कपड़े में बांधकर धन रखने के स्थान पर रख दे। इससे लाभ जरूर होगा। आठवां उपाय, घर के मुख्य द्वार पर रोज सरसों के तेल का दीपक जलाएं। दीपक बुझ जाए तो अगर उसमें तेल बच जाए तो उसे पीपल के पेड़ पर चढ़ा दे। इससे धन समस्या हल होगी। अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, ऐसे पौराणिक ज्ञान और आध्यात्मिक कथाओं के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले और हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।